श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि आज है 24 जनवरी यानी कि पौष मास की चतुर्दशी तिथि का बहुत ही प्यारा सा दिन। प्यारा ये इसलिए है क्योंकि ये चतुर्दशी तिथि बुधवार को पड़ रही है और आज शाम के टाइम पे आपको आटे का एक चौमुखी गणेश दीपक अगर आपने अपने घर पे जला दिया तो आपका पूरा परिवार हमेशा खुश रहेगा, कभी उन्हें लाइफ में पीछे मुड़ के देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, जो कि पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा कैसे करना है इस उपाय को और क्या क्या इसके फायदे होंगे, उसके लिए वीडियो को पूरा देखिएगा। ठीक है, चलो समझते हैं। सबसे पहले बता दूं कि ये जो पहला उपाय है चतुर्दशी तिथि का, वो आपकी फैमिली के लिए है, आपके परिवार के लिए है। उन्हें कभी लाइफ में पीछे नहीं मुड़ना है। उसके लिए आपको बनाना होगा आटे का चौमुखी दीपक अपने घर पे। मार्केट में तो मिलेगा नहीं आटे का दीपक, तो घर पे बना लेना। ठीक है, बनाने के बाद हमें एक पत्ते की ज़रूरत होगी जो कि स्क्रीन पे दिख रहा है। हमें एक समी का पत्ता चाहिए, ज़्यादा नहीं, समी, क्योंकि भगवान गणेश का दीपक लगाना है तो शमी पत्र भगवान गणेश को बहुत प्रिय है, तो एक समी का पत्ता लेंगे। अब इस चौमुखी दीपक में आपको डालना होगा घी, गौ माता का घी डालेंगे और इसमें जो बत्ती लगाओगे वो आपको चौमुखी दीपक है तो बत्ती में कितनी होनी चाहिए, दो बत्तियां लगाओगे जिसका मुख चार दिशा में होना चाहिए। ठीक है, हो गया। अब आपको इस दीपक को आपके घर के अंदर ही जहां पे भी भगवान गणेश की छोटी बड़ी फोटो मूर्ति प्रतिमा हो उसके सामने उस चौमुखी दीपक को रखेंगे और भगवान गणेश का स्मरण करते हुए और आपके परिवार की, आपकी फैमिली की जो भी समस्याएं हैं, जो भी दिक्कतें हैं, जो भी कष्ट है, उस कष्ट का ध्यान करते हुए उस दीपक को जला देना। ठीक है, जलाने के बाद में आपको मयूर ध्वज, भगवान गणेश का बहुत ही प्यारा सा नाम है मयूर ध्वज, और उस एक समी के पत्ते को उस दीपक के अंदर मयूर ध्वज का नाम लेकर के जला देना। आपकी जो विशेष होंगी, जो भी आपकी फैमिली में किसी भी प्रकार से कोई भी समस्याएं आती जाती रहती होंगी, वो सारी समस्याएं धीरे धीरे करके ख़त्म ज़रूर हो जाएंगी। इससे स्पेशल, इससे प्यारा उपाय आपको नहीं मिलेगा। बुधवार की चतुर्दशी तिथि है, ऐसा दिन भी, वो भी पौष के महीने का नहीं आता है कभी, तो आप सभी लोगों को इस उपाय को ज़रूर से ज़रूर करना होगा। ठीक है, समझे आप मेरी बात को। चलो आगे बढ़ते हैं। इस वीडियो में हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। पहला उपाय तो था कि अगर आपकी फैमिली में कष्ट बहुत ज़्यादा है उसके लिए क्या करोगे, तो वो दीपक कब जलाओगे, शाम के टाइम पे। अब ये जो दूसरा उपाय है ये स्पेशली है धन संपदा के लिए, पैसों के लिए, कि भैया हमारे घर में माँ लक्ष्मी का वास नहीं है, हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं, उसके लिए हम क्या करें। तो आपको लेना होगा इस तरीके से पीला चंदन। क्या लोगे, पीला चंदन। अब इस पीले चंदन के साथ माँ लक्ष्मी के लिए प्रार्थना कर रहे हो, धन संपदा के लिए कर रहे हो, तो कमल गट्टे भी कितने लेने होंगे, मात्र एक कमल गट्टा ले लेना है ना।
ले लिया। अब लेने के बाद में एक तांबे का लोटा भी लेंगे जिसमें जल भर लेंगे आप अपने घर से, और लेके पहुंच जाएंगे कहाँ पे, महादेव के शिवलिंग के पास में। मैंने बोला शिवलिंग, आप चाहे तो मंदिर में कर लो या फिर अपने घर पे करो। फेस रखोगे उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन। क्रम समझिएगा, नियम समझिएगा, पहले हमें करना क्या है। जो आपके पास में पीला चंदन है उसका लेपन पहले महादेव के शिवलिंग के ऊपर कर देना है अच्छे तरीके से, ठीक है। लेपन कर दिया। लेपन करने के बाद में जो आपके पास में एक कमल गट्टा है ना, उस एक कमल गट्टे को आपको इसी पीले चंदन के ऊपर रखना होगा। रख दिया। रखने के बाद में आपके पास में जो एक लोटा जल है वो माँ लक्ष्मी का ध्यान करते हुए, किसका ध्यान, माता लक्ष्मी का ध्यान करते हुए जल की धार आप इसी कमल गट्टे के ऊपर गिराएंगे। कहीं और जल की धार गिरनी नहीं चाहिए, इसी कमल गट्टे के ऊपर बिल्कुल धीरे धीरे स्लो मोशन में गिरा देना। पूरी लाइफ कभी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होएगी, हमेशा माँ लक्ष्मी का वास आपके घर में बना होगा। यह उपाय सिर्फ और सिर्फ चतुर्दशी तिथि को ही करते हैं। पौष महीने में ये चतुर्दशी तिथि पड़ रही है, तो आप सभी लोगों को उपाय जरूर करना है। चाहे तो अपने घर पे करें या फिर मंदिर में, सुबह दोपहर शाम रात कभी भी इस उपाय को कर सकते हो, ठीक है। तो दो उपाय की बात हमने कर ली है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ, और ये तीसरा उपाय आपको कैसे करना है, क्या इसके फायदे होंगे, उससे पहले जल्दी से कर दीजिए वीडियो को लाइक। जितने भी भाई बहन इस आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है।
चलो आप समझाता हूँ कि इस तीसरे उपाय को आप करोगे तो आपको फ़ायदा क्या होगा, आपको बेनिफिट क्या होगा। इस तीसरे उपाय के सबसे पहले समझो कि दो फ़ायदे हैं। पहला फ़ायदा तो ये है कि आप इस उपाय को किसी भी प्रकार की बड़ी बीमारी के लिए कर सकते हो, जैसे शुगर हो गया, बीपी हो गया, या फिर कोई भी किडनी लीवर जैसी समस्याएं आपके घर में हैं तो उसके लिए कर सकते हैं। दूसरा, इस उपाय को आप कर सकते हैं क्रोध को शांत करने के लिए। कोई इंसान है घर में बहुत क्रोध, बहुत ज़्यादा गुस्सा कर रहा है, आप उसके क्रोध गुस्से से परेशान हो तो इस उपाय को करिएगा। उसके लिए आपको लेने होंगे शमी के पत्ते दो, ज़्यादा नहीं लेने हैं, दो शमी के पत्ते लेंगे और उसके बाद में उसको लेके पहुंच जाएंगे महादेव के शिवलिंग के पास में। चढ़ाना कहाँ पे है समझिएगा, दोनों शमी के पत्तों को शिवलिंग के ऊपर नहीं चढ़ाना, समझिएगा। सबसे पहला काम क्या करोगे, आपको ये बता दूं कि जब भी हम महादेव के शिवलिंग के ऊपर जल चढ़ाते हैं तो जल क्या होता है, बहता हुआ जलाधारी से नीचे गिरता है। अरे गिरता है ना, तो जिस जगह पे यहाँ से वो जल नीचे गिरता है वह जगह होती है हमारे पितरों के लिए, है ना, मानते हो, मैंने बताया आपको। तो अगर हमारे घर में इस ऐसी समस्याएं आती हैं जो हमें पता भी नहीं चलता क्यों हो रही हैं, तो वो कहीं ना कहीं पितृदोष के कारण होता है। और समी पत्र से हम अपने पितृदोष की समस्या को दूर कर सकते हैं, जो कि बुधवार की चतुर्दशी चतुर्दशी तिथि पे करना होता है। तो जो एक समी का पत्ता है वो आपको रखना होगा इसी जगह पे जहां पे हमारे पितरों का स्नान, स्थान होता है, यहाँ पे रख दिया। यहाँ रखने के बाद में अब आप एक लोटा जल महादेव के शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का ध्यान करते हुए समर्पित करना, ठीक है, समर्पित किया। अभी आपके पास में एक समी का पत्ता और है। जब आप महादेव की पूजन करते करके इसी चौखट से बाहर आओगे, तो जब बाहर आओगे तो इस साइड में आपको, यानी कि खुद के राइट साइड में आपको उस एक समी के पत्ते को रखना है और समी पत्र के ठीक बगल में एक आपको घी का दिया गोल बत्ती का मयूर ध्वज के नाम से, किसके नाम से, मयूर ध्वज के नाम से लगा देना। कभी भी आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं आ सकती। लड़ाई झगड़े क्रोध वाली समस्या तो खत्म होगी होगी, साथ ही साथ अगर आपके परिवार में, आपकी फैमिली
बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बीमार रहता है तो उस बीमार इंसान का नाम और गोत्र बोल देना, उस इंसान की जो भी बीमारियां होंगी वो धीरे धीरे करके ख़त्म होना स्टार्ट हो जाएंगी और उसको बीमारी कभी भी परेशान नहीं करेगी, ठीक है। तो करिएगा सभी लोग इस प्यारे से उपाय को, है ना। तीन उपाय की बात समझ में आ गई है। एक बहुत ही छोटे और बहुत ही स्पेशल उपाय की बात करते हैं जो कि इस वीडियो का आखिरी उपाय है, जो कि चौथा है, है ना। उसके लिए आपको लेना होगा एक तांबे के लोटे में जल। आप कहोगे भैया जल तो हमने घर से ले लिया, लेकिन इसके फ़ायदे क्या होंगे वो तो आपने बताए नहीं। इस उपाय को करने से कितनी भी पुरानी इच्छा हो, चाहे आपने पशुपति व्रत किया हो, प्रदोष व्रत किया है, आपकी इच्छा अगर पूरी नहीं हो पा रही है तो आप इस उपाय को करेंगे। तांबे के लोटे में जल भरना और जल को लेकर के पहुंच जाएंगे महादेव के मंदिर में। मैंने क्या बोला, महादेव के मंदिर में जाना। और जैसे ही मंदिर में पहुंचोगे सबसे पहले दर्शन आपको किसके हो जाएंगे, नंदी बाबा के। अरे होंगे कि नहीं होंगे? होंगे दर्शन नंदी बाबा के। तो आपके पास में जो जल है, आपको क्या करना है, आधा जल नंदी बाबा के चरणों में समर्पित करना है। जो उठा वाला पैर नहीं होता है, इसी उठे वाले पैर पे समर्पित कर देना आधा जल, है ना। अभी आपके कलश में आधा जल बचा हुआ है, उस आधे जल को लेकर के पहुंच जाएंगे मंदिर के अंदर, महादेव के शिवलिंग के पास पहुंचेंगे और क्या करेंगे, आधा जल बचा हुआ महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित नहीं करेंगे। यही गलतियां लोग कर देते हैं, मेरी बात ध्यान से सुनते नहीं। आपको क्या करना है, आपको उस जल को माता अशोक सुंदरी के स्थान से आपको चढ़ाते चढ़ाते महादेव के शिवलिंग के ऊपर जल चढ़ा देना है। और जब यहाँ से, एक मिनट कलर चेंज कर लूँ, जब यहाँ से आप जल चढ़ाओगे तो यहाँ से जल की धार टूटनी नहीं चाहिए। जो भी व्यक्ति इस तरीके से उपाय को कर लेता है, उसकी कितनी भी बरसों पुरानी कोई भी मनोकामना है तो उस इच्छा को, उस कामना को महादेव बहुत जल्दी पूरी करते हैं, फिर उसे लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, है ना। इतना काम कर लिया। अब इतना काम करने के बाद में आपको क्या करना होगा, फिर वापस आना है नंदी बाबा के पास में और उठे पैर को छू करके उनके कानों में आपको अपनी मनोकामना बोलनी है नंदेश्वर महादेव के नाम से, और उसके बाद आप अपने घर की तरफ चले जाना। पूरी जीवन आपको कोई भी समस्याएं नहीं हो सकती हैं, हमेशा महादेव आपका हाथ पकड़ करके चलेंगे और आप इस उपाय को जिस भी कामना से कर रहे हो वो विश आपकी बहुत जल्दी पूरी होगी।
कोशिश की है मैंने बहुत अच्छा आप सभी को समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछें। और जितने भी भाई बहन मेरी इस आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगर आपको मुझसे फ़ोन पे बातें करनी है, मैसेज बातें करनी है, तो आप हमें इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, जिसके लिए आपको सर्च करना होगा the natural planet 108। Shri शिवाय नमस्तुभ्यम।